नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहा हैं Grand Jotis Secret मेश रासी सपताहिक रासी फल 30 सितंबर से 6 अक्टूबर तक का वक्त आपके लिए कैसा रहेगा पहले हम समझते हैं चैनरमा की इस्तिति कैसी रहेगी 30 सितंबर और 1 अक्टूबर को चैनरमा सिंग रासी में गोचर करेंगे और इसके बाद 3, 2 और 3 अक्टूबर को चैनरमा करने रासी में गोचर करेंगे और फिर 4, 5 और 6 अक्टूबर को तुला रासी में चैनरमा गोचर करेंगे तो चन्रमा के इस्तिती के अनुसार ये सब्ताह आपके लिए कैसा रहेगा क्यूंकि दो और तीन अक्टूबर को ब्रस्पती की दृष्टी चन्रमा के उपर है तो गचकेसरी योग का निर्मान होगा 30 सितंबर और एक अक्टूबर को विस योग बना हुआ है तो थोड़ी साबधानी रखनी होगी और अब जानते हैं आपके उपर विस्तार से इन तमाम इस्तिती के अनुसार प्रभाव क्या होगा तो मेश रासी 30 सितंबर और एक अक्टूबर को आपके धन आने के रास्ते आपके लिए बढ़िया रहेंगे धनानी के रास्ति खुलेंगे अगर आप भी द्यारती हैं कहीं एडमीसल लेना चाहते हैं उसके योग बने वे हैं लब लाइफ भी ठीक रहेगा और लोट्री जुआ सट्टा से लाब के योग है लेकिन अगर आप इंटर्वी विगर देने जा रहे हैं तो यहां पर समय अ अगर आप कहीं यात्रा विगर करना चाहते हैं गुमने फिरने जाना चाहते हैं तो लंबी दूरी की यात्रा भी के योग बने वे हैं दो और तीन जो अक्टूवर का दिन है अब चंद्रमा किस्तिती यह कहती है कि कुछ गुप्त सत्रू मित्र के भेस में आपके सामने आ स अगाए सकते हैं तो ऐसे में समझ की और पहचाण कोन अपना कोन पर आया क्रव में गलत तो लोगों पर आखे बन कर भरोसा ना करें साब्धान रहें हलांकी धनकों लेकर मुश्किलेशे नहीं हैं कर जिसे भी मुक्ती मिलेगी पर कोई अपना बनकर नुक्सान करा सकता है धोखा दे सकता है इसलिए संभल कर रहेगा और अपने जीवन का कोई भी गुप्त बातें किसी को भी मत बताईए चाहे कोई हो अपना हो पराया हो करीबी हो नहीं तो बदनामी हो सकता है आगे चलकर आप परिसानी में पढ़ सकते हैं कोई भी गुप्त गुप्त का मतलब ही रखने योग है तो चिपाकर रखें मा के स्वास्त का ध्यान रखेगा और थोरा सा अगर आप जौब करते हैं तो आपके साथ जो लोग काम करते हैं उनके साथ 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 पेसाईए तो अच्छा रहेगा और पैसे बचाने का प्रयास कीजे क्योंकि ये दो दिन जो है ना थ इसके बाद जो बांकी के तीन दिन बचे ये आपके बैवाही जीवन के लिए धीरे धीरे रिस्तों में सुधार होगा वैपारी भाईयों को भी काम के मामलों में अगर कोई तलास कर रहे हैं तो कारे मिलेगा और धन समन्दी मामलों में आपके लिए बढ़िया है ससुराल पकसे भी तालमिल बना रहेगा अगर आप मकान दुकान किराय पर देना चाह रहे थे वो लग जाएगा यहां तक कि मन मस्तिक्स आपका प्रसनचीत रहेगा नौकरी वैपार के मामलों में ठीक है वक्त और यहां पर इस्तिती आपके कंट्रोल में रहेगी तो आप यहां अ कोबर ओल उत्तम रहेगा क्या करेंगे देखिए हनवान चरिसा का पार्ट करके दिन की सुरुआत कीजेगा आपके लिए बढ़ियां रहेगा धन्यवाद पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अपनों से सेयर करें और कमेंट में हरहर महादेब चरू लिखें